Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सिक्स्थ ऑफ सितंबर के लिए बेस्ट फाइव इंट्राडे ट्रेडिंग के स्टॉक्स के लिस्ट, जिनके अंदर मैं बताऊंगा कि आपको एंट्री कहां पे करनी है, टारगेट क्या लगा के रखना है और स्टॉप लॉस क्या बनेगा। मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको किसी प्रकार का ट्रेड है वो प्लान करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल एंड जो व्हाट्सएप ग्रुप है दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है और साथ में आप हमसे अपनी ट्रेड के बारे में डिस्कस भी कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं जो इंट्राडे के स्टॉक्स हैं उनकी लिस्ट के ऊपर। तो जो सबसे पहले नंबर का स्टॉक हमने चुना है वो है ई I H hotels. ठीक है, ई I H hotels के अंदर आप देख सकते हो कि बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पे इसने क्या किया है, एक करेक्शन की है और इसने एक बियरिश चैनल बनाया था। उसके अंदर डाउन साइड के अंदर आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्या करके गया है। आपको मैंने बताया था यहाँ पे ये पूरा करेक्शन है, उसके अंदर एकदम से नीचे आया, ये एक लो क्रिएट कर रखा है, उसके बाद में अपर साइड में गया, फिर से नीचे आया, नीचे यहाँ पे लो क्रिएट करके करके गया है। उसने प्रीवियस जो लो है, ठीक है, ये प्रीवियस लो है, उसने न्यू लो ने क्या नहीं किया, प्रीवियस लो को कट नहीं किया है। उसके बाद में फिर से ये अपसाइड में गया, वहां पे ये रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आया है, तो यहाँ पे जो न्यू लो क्रिएट हुआ है उसने इस वाले लो को यहाँ पे कट नहीं किया है और ये अपर साइड के जो ब्रेकआउट लेवल है उस ब्रेकआउट करके क्लोज करके गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये अप साइड के ट्रेंड में शिफ्ट हो रहा है। तो ये पहला आपको सिग्नल मिलेगा कि यहाँ पे ब्रेकआउट दे। दूसरा, इसमें अच्छी तेजी है, जो न्यू लेग ऑफ यहाँ पे अपर साइड मोमेंटम है वो स्टार्ट कब होगा, वो इस वाली ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट के ऊपर होगा। तो यहां तक ये मिनिमम जा सकता है। अब इसके अंदर इंट्राडे के लिए आप तीन सौ तिरानवे के ऊपर निकले तो आप एंट्री कर सकते हो। टारगेट होंगे तीन सौ सत्तानवे पहला टारगेट, चार सौ and second target. Stop loss आपको तीन सौ नाइंटी का लगा के रखना है। तो ये हमारा फर्स्ट नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो सेकंड नंबर का स्टॉक है वो है B S E, Bombay stock exchange. इसके अंदर भी बहुत ही अच्छी करेक्शन हो रखी थी। मार्केट के अंदर न्यूज आई थी, एक यहाँ पे रेगुलेटर ने इनके ऊपर एक कंडीशन डाली थी कि ये क्या नहीं कर सकते, जो बड़े ब्रोकर्स हैं उनके अंदर जो यहाँ पे एक रेशियो चलता था वॉल्यूम को लेकर के, तो जो चार्जेस लगाते थे, ये ट्रांजैक्शन चार्जेस हैं या फिर कुछ और चार्जेस थे, उनको ये बड़े ब्रोकर्स हैं, काफी ज्यादा क्लाइंट्स हैं, उनको ये क्या करते थे, एक स्पेशल डिस्काउंट देते थे हायर रेंज के अंदर जाने पे। तो उनके अंदर यहाँ पे इनके ऊपर आया कि आप वो डिस्काउंट नहीं दे सकते, आप चाहे छोटा ब्रोकर हो चाहे बड़ा ब्रोकर हो, कितना ही वॉल्यूम हो, आपको पूरा प्रॉपर चार्जेस लेने हैं। तो वहां से एक जो सेल ट्रिगर है वो हुआ था। उसके बाद में यहाँ पे बॉटम क्रिएट करके गया है। आप देख सकते हो कि मैंने आपको बोला था, मैंने आपको बार बार बोला है, यहां पे बोला था, उसके बाद में यहां से जब ये ये निकलने की ट्राई कर रहा था तब भी आपको बोला था कि ये यहां पे जाएगा और यहां के बाद में ये जो गैप है वो भी फिल करने वाला है। तो अभी भी जिनके पास इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं है तो आप ले सकते हो, भर के ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अब ये इस जोन के अंदर आ चुका है, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था, उसके बाद में हो सकता है कि ये यहाँ पे थोड़ा टाइम और बिता दे, या फिर हो सकता है कि अब वापस से इसके अंदर अच्छी खासी तेजी हो और पहले ये गैप फिल करे। तो इसके अंदर आप फोकस करके रख सकते हो। तो ट्वेंटी एट नाइंटी फाइव ये हमारा एंट्री लेवल होगा, ट्वेंटी नाइन थर्टी पहला टारगेट बनेगा, twenty nine fifty five second target बनेगा। स्टॉप लॉस आपको इसके अंदर ट्वेंटी एट सेवेंटी फाइव के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा सेकंड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो यहाँ पे थर्ड नंबर का स्टॉक है वो है wockhardt pharma. Wockhardt pharma के अंदर भी आप देखोगे, मैंने आपको कल भी इसके अंदर दिया था, यहाँ पे अच्छी खासी जो यहाँ पे कैंडल बना करके गया था उसमें तेजी हुई है। और अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये यहाँ पे फिर से एक तेजी कर सकता है, हाई निकलेगा, डे हाई तो वहां पे कर सकता है। मैं रोज आपको बताता हूं इनके अंदर, तो जो दिया हुआ है उसके अंदर मैं आपको ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा। वन जीरो नाइन फाइव ये हमारा यहाँ पे एंट्री लेवल होगा, टारगेट इलेवन यहाँ पे जीरो फाइव का पहला टारगेट बनेगा, eleven hundred and fifteen second target बनेगा, एंड जो स्टॉप लॉस आपको लगा के रखना है वन जीरो एट फाइव का स्टॉप लॉस बनेगा। तो ये हमारा थर्ड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो यहाँ पे फोर्थ नंबर का स्टॉक है वो है S W solar. S W solar के अंदर भी आप देखोगे कि यहाँ पे एक अच्छी खासी करेक्शन है वो हो चुकी थी। उसके बाद में इस एरिया के अंदर यहाँ पे इसने कई बार सपोर्ट लिया था, सपोर्ट भी लिया है। उसके बाद में अपर साइड के अंदर ये गया तो यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस फेस किया, यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, और अब आप देख सकते हो कि इसका ब्रेकआउट कर चुका है। तो अब ये अपर साइड वाला जो टारगेट है वहां पे ये जाने वाला है। तो इसके अंदर सेवन ट्वेंटी फोर आपको ध्यान में रखना है, इसके ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिए। सेवन थर्टी थ्री पहला टारगेट, सेवन फोर्टी ये यहाँ पे सेकंड टारगेट बनेगा, एंड सेवन हंड्रेड सिक्सटीन यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगा के रखना है। तो ये फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो लास्ट नंबर का स्टॉक है वो हमारा है N L C India. N L C India के अंदर मैं थोड़ा सा चार्ट को अगर कंप्रेस करूं तो यहां पे आप देख सकते हो कि इसके अंदर भी यहां पे ये जो करेक्शन है, ठीक है, ये क्या है, करेक्शन ही है। तो इस करेक्शन के अंदर ब्रेकआउट यहां पे हुआ था, उसके बाद में अप साइड में गया, फिर से नीचे आया, फिर से यहाँ पे ऊपर में जाकर के आया। तो ये इसी जोन को अंदर जो ये ट्रेंड लाइन थी, जो ब्रेकआउट लेवल था, उसी का सपोर्ट लिया है बार बार में। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे इसने क्या क्रिएट कर रखा था, ये ट्रेंड लाइन हम ड्रॉ कर सकते हैं। तो इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होगा तो इसमें बहुत अच्छी तेजी बनेगी, और ब्रेकआउट के लिए पूरी कंडीशंस हैं ये फुलफिल कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर इस ट्रेंड लाइन को मैं आपको ड्रॉ करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमने जो पॉइंट है वो लिया है। उसके बाद में आप देख सकते हो कि ये हमने ट्रेंड लाइन है वो ड्रॉ कर दी है। आप देख सकते हो कि इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट अच्छे तरीके से कर चुका है। ब्रेकआउट से पहले इसने क्या किया, रिजेक्शन लिया, उसके बाद में यहाँ पे एक रेंज बनाई और आज ये निकलने के लिए तैयार है। तो कभी भी ये जा सकता है। टू एटी टू के ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिए, टू एटी फाइव पहला टारगेट बनेगा, टू एटी सेवन और एटी एट, ठीक है, ये दोनों में से आप कोई भी टारगेट रख सकते हो। स्टॉप लॉस आपको टू एटी के ऊपर लगा के रखना है। तो हमने यहाँ पे इस वीडियो के अंदर बेस्ट फाइव इंट्राडे ट्रेडिंग के जो स्टॉक्स हैं उनको डिस्कस किया है, उनके अंदर एंट्री टारगेट और स्टॉप लॉस क्या लगा के रखना है, सभी चीजें आपको डिस्कस करके बताई हैं। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.